हेलो बच्चों, लाने शायन विद अन्पम के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अन्पम जोहान आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे The Sun and the Wind का नेक्स पार्ट जो कि है एक एक साइस और इसमें एक साइस में हम लोग करेंगे Fill in the blanks complete तो आएए शुरू करते हैं स्टार्ट करते हैं अपनी Word Power Exercise दिया हुआ है Fill in the blanks खाली जगे भरो with the given words दिये हुए शब्दों से दिये हुए शब्द मतलब इस साइड जो दिये हैं शब्द ये इन शब्दों से आपको ये सेंटेंस complete करने हैं और ये शब्द हैं Blue means बहा दिया या फिर उड़ा दिया H.O.L.D. Hold Hold means पकड़ना tightly कसके पकड़ना S.H.O.N.E. Shown Shown means चमका या जगमगाया G.E.N.T.L.Y. Gently means प्यार से थत्तपाना दीरे दीरे B.E.A.R. Bear Bear means सहना या बरदाश करना First sentence है It is too hot To means होता है बहुत ज़्यादा Hot means गर्मी बहुत ज़्यादा गर्मी है I can't, मैं नहीं सकता The heat Heat means भी गर्म होता है गर्म या तपन मैं तपन नहीं सकता तो sentence के कॉर्डिंग यहां पर सा वर्ड मैच हो रहा है यहां पर मैच हो रहा है Bear Bear means सहना या बरदाश करना तो यहां पर फिल कर देंगे B.E.A.R. Bear I can't bear the heat मैं गर्मी सहन नहीं कर सकता या नहीं सकती Second sentence My father मेरे पिता ने patted me मुझे थप थप आया Dash On my back मेरे पित पर मेरे पिता ने मेरे पित पर थप थप आया तो इस sentence में कौन सा वर्ड फिटाएगा इसमें फिटाएगा Gently Gently means प्यार से मेरे पिता ने प्यार से धीरे धीरे मुझे थप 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 आया On my back Next sentence देखिए The wind हवा ने Dash Away The leaves Away means होता है दूर करना और leaves means होता है पत्तियों को हवा ने पत्तियों को दूर कर दिया कैसे कर दिया हवा जब चलती है तो सुखी पत्तियां उड़कर दूर चल जाती है तो यहां पर आएगा B-L-E-W Blue Blue means उड़ा दिया हवा ने उड़ा दिया पत्तियों को दूर तक Her face, उसका face, उसका चहरा, उसका किसका? Girl का, लड़की का, हर यूज होता है लड़की के लिए उसका face, dash, with a glowing smile, glowing smile होता है चमकती हुई smile, मुस्कराहट उसका चहरा, चमकती हुई मुस्कराहट से, यहाँ पर फिल हो जाएगा, shown, shown means जगमगाया उसका चहरा, चमकती हुई मुस्कराहट से, जगमगा गया अब देखते हैं, last sentence, dash, my hand tightly, मेरा हाथ कसकर, so that, ताकि I may not fall, मैं न गिरूँ मेरा हाथ कसकर, पक्ड़ो, ताकि मैं न गिरूँ तो यहाँ पर बच्चा हुआ word, फिल कर दिया जाएगा, hold, तो यह हो जाता है, hold my hand tightly, मेरा हाथ कसकर, पक्ड़ो, so that I may not fall, ताकि मैं न गिर सकूँ इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे next वीडियो में, इस lesson के next part के साथ, तब तक आप इसको अच्छे से study करिएगा, अगर आपको lesson से related या फिर video से related कोई भी query है या सवाल है, तो आप उसको comment section में पूछ सकते हैं, till then bye bye, take care आपको